Hello students, class 11th unit third recording of business transaction आपका चल रहा था Accountancy में, जिसमें हमने चैप्टर स्टार्ट किया था BANK RECONCILLIATION STATEMENT, यानी इसमें हम कैश बुक और पासबुक को सामने रख के कंपेयर करते हैं कि हमारा जो कैश बुक का बैलेंस है, कैश बुक का बैंक बैलेंस जो है और आपका पासबुक का बैलेंस है, वो दोनों में डिफरेंस क्यों है, इसका हम पता लगा रहे थे। और इसके लिए हम एक स्टेटमेंट प्रिपेयर कर रहे थे जिसको हम कहते हैं BANK RECONCILLIATION STATEMENT। तो सारी बातें जितनी भी थ्योरेटिकल बातें थी हमने कर ली और लास्ट वीडियो में मैंने आपको एक प्रैक्टिकल क्वेश्चन भी सॉल्व करके दिखाया। आज हम इसको कंटिन्यू करेंगे और डी के गोयल के बुक से क्वेश्चन नंबर 5 आज हम सॉल्व करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। ये है आपका फॉर्मेट, कोई फिक्स फॉर्मेट इसका नहीं दिया गया है, आपका एक रफ फॉर्मेट है, अ, BANK RECONCILLIATION STATEMENT को बनाने के लिए। ये एक स्टेटमेंट है, तो यहाँ पर आप लिखोगे पर्टिकुलर, इस साइड होगा आपका प्लस आइटम और इस साइड आपका माइनस आइटम। अब हम कैश बुक का कंपेयर पासबुक से या पासबुक का कंपेयर हम कैश बुक से करते हैं और फाइंड आउट करते हैं कि दोनों के बीच में डिफरेंस क्यों है। तो यहाँ पर सबसे पहले हम जो है एक मिनट, यहाँ पर जो है सबसे पहले हम कैश बुक जो बिजनेस मेंटेन करता है और कैश बुक का कौन से कॉलम से हमें मतलब है, कैश बुक के हमें बैंक कॉलम से मतलब है, बैंक कॉलम। ये आपका डेबिट साइड और कैश बुक का डेबिट साइड जो होता है वो फेवरेबल बैलेंस होता है आपका, तो मतलब इस साइड आपका प्लस, यानी जो भी कैश आएगा बैंक में वो आपका डेबिट साइड में रिकॉर्ड होगा and credit what goes out अगर रियल अकाउंट के रूल से देखा जाए तो इधर आप पेमेंट करोगे यानी माइनस। ठीक, इसका उल्टा जो है आपका पासबुक में होता है, यहाँ आप लिख दो पासबुक, ये आपका डेबिट साइड, इधर आप माइनस कर दो, ये क्रेडिट साइड आपको करना नहीं है प्लस माइनस, बस आपको समझाने के लिए हम बता रहे हैं। ये होता है आपका।
बैंक वाला जो है आपके पैसे को क्रेडिट करता है क्योंकि उसकी लाइबिलिटी बढ़ती है, और जब लाइबिलिटी बढ़ता है तो क्रेडिट घटेगा तो वो उसको डेबिट करता है। तो कैश बुक का debit side favourable balance, passbook का credit side favourable balance. Cash book का क्रेडिट साइड अनफेवरेबल या ओवरड्राफ्ट बैलेंस, पासबुक का डेबिट साइड अनफेवरेबल या ओवरड्राफ्ट बैलेंस कहलाता है। अब हम स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव से। देखिए क्या कहता है आपका। On comparing the cash book with passbook of Naman, it is found that on March thirty first two thousand seventeen the bank balance of rupees forty thousand nine hundred sixty rupees showed by the cash book. तो कैश बुक में जो आपका बैलेंस दिख रहा है वो चालीस हज़ार नौ सौ साठ रुपये का दिख रहा है, जो कि डेफर कर रहा है, अलग है किससे, deferred from the bank balance with regard to the following. तो जो आपका कैश बुक है और पासबुक का दोनों का बैलेंस मैच नहीं कर रहा है, और क्या रीज़न है ये सारा हम फाइंड आउट करते हैं कि किस रीज़न से आपका जो है दोनों के बीच में डिफरेंस आ रहा है। तो यहाँ पर स्टार्ट किया है कैश बुक का बैलेंस, और कैश बुक का बैलेंस यहाँ पर ये नहीं कह रहा है कि फेवरेबल है या अनफेवरेबल है, या यहाँ पर ये नहीं कह रहा है कि डेबिट बैलेंस है या क्रेडिट बैलेंस है। तो इस केस में हम इसको डेबिट बैलेंस यानी फेवरेबल बैलेंस ही मानेंगे। तो यहाँ पर कहता है कि कैश बुक का जो फेवरेबल बैलेंस है, डेबिट बैलेंस है, वो है आपका forty thousand nine hundred sixty rupees. Clear है? तो हम कैश बुक का कंपेयर किससे कर रहे हैं? पासबुक से। तो पासबुक हमारा टारगेट बुक है। अब इसमें अगर आपका प्लस होगा तो प्लस साइड में लिखेंगे, अगर पासबुक में आपका माइनस होगा तो हम माइनस साइड में लिखेंगे। फिलहाल हम शुरुआत कर रहे हैं कैश बुक से, तो यहाँ पर लिखेंगे debit balance as per cash book forty thousand nine hundred sixty rupees. Debit balance as per cash book. Plus side में दिख रहा है तो प्लस साइड में हम इसको लिखेंगे forty thousand nine hundred sixty rupees. अब हम शुरुआत किए हैं कैश बुक से, तो हम पहुंचना कहाँ पे है? पासबुक पर हमको पहुंचना है, ठीक है। अब प्लस, खैर बाकी बातें बाद में। तो हम कैश बुक से शुरुआत किए हैं, मतलब कैश बुक का कंपेयर हम पासबुक से कर रहे हैं, तो इसमें जो प्लस माइनस होगा वही प्लस माइनस यहाँ पर आएगा। अब सबसे पहला आपका कहता है A number, bank charges rupees hundred on March thirty first. तो आप ये सबसे पहले डेट लिख लेना एज एट थर्टी फर्स्ट मार्च, ये बहुत इंपॉर्टेंट है आपका डेट।
2017, इसी से सारा हम कंपेयर करेंगे। तो बैंक चार्जेस जो है वो सौ रुपये काटा गया है बैंक के द्वारा thirty first March, are not entered in the cash book. तो बैंक चार्ज जो है वो काटा गया है। अब बैंक वाला जो भी चार्ज काटेगा आपसे पूछने नहीं आएगा या आपसे पैसा मांगने नहीं आएगा। वो क्या करेगा, आपके अकाउंट से सीधा डेबिट कर देगा, मतलब लेस कर देगा, आपके अकाउंट से पैसा काट लेगा। तो देखिए यहाँ पर सौ रुपये जो है वो पासबुक यानी बैंक में क्या करेगा, इसको माइनस कर देगा। लेकिन इसका कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है तो यहाँ पे प्लस रह जाएगा। प्लस करने का मतलब है कि यहाँ पर तो बैलेंस घट गया, लेकिन यहाँ पर बैलेंस घटा नहीं, उतने से बैलेंस, अ, बढ़ा हुआ रहा एक तरीके से। यहाँ भी घटना चाहिए था लेकिन घटा नहीं, तो एक तरीके से ये प्लस रह गया कह सकते हो आप। तो यहाँ पर माइनस हो गया, तो हम सौ रुपये को क्या करेंगे, माइनस साइड में लिखेंगे। यहाँ पर लिख दिए माइनस साइड में, क्योंकि टारगेट बुक जो है आपका पासबुक है। अब पासबुक में माइनस हुआ है तो माइनस साइड में जाएगा। यहाँ पर हम आपको समझाते हैं बैंक वाला क्या किया है। बैंक वाला डेबिट कर दिया सौ रुपये बैंक चार्ज के नाम से, डेबिट हो गया। इसका इन्फॉर्मेशन हमको नहीं मिला। अगर इन्फॉर्मेशन मिल जाता इकतीस मार्च दो हज़ार सत्रह तक हमको पता होता तो हम यहाँ पे क्या करते, यहाँ पर हम सौ रुपये क्रेडिट कर देते। बैंक वाले ने डेबिट किया है, हम उसको क्या कर देते, क्रेडिट कर देते। तब तो कोई डिफरेंस नहीं था और BANK RECONCILLIATION STATEMENT में इस सौ रुपये को लाने की कोई ज़रूरत नहीं थी। लेकिन यहाँ पर हमें कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है कि बैंक वाला जो है बैंक चार्ज सौ रुपये काट दिया, तो यहाँ पर तो माइनस हो गया, लेकिन यहाँ पर क्या रह गया, माइनस नहीं हुआ, इसका मतलब यहाँ पे प्लस रह गया। तो सौ रुपये है यहाँ पर, रीज़न लिख देते हैं, बैंक चार्जेस डेबिटेड, डेबिट किया गया है, डेबिटेड इन दी पासबुक, आगे आप और लिख सकते हैं but not recorded in the cash book. तो सौ रुपये को डेबिट कर दिया गया है। क्लियर है ये बात। अब दूसरा देखते हैं क्या कहता है। On twenty, uh, March twenty one two thousand seventeen a debtor paid rupees two thousand into company's bank in settlement of his account, but no entry was made in the cash book of the company, uh, cash book of the company in respect of this. तो एक कस्टमर या एक डेटर जो है इक्कीस मार्च को बैंक में दो हज़ार रुपये क्या कर दिया, कंपनी के बैंक में दो हज़ार रुपये डिपॉजिट कर दिया और अकाउंट को सेटल किया, मतलब कि दो हज़ार रुपये उसको देना था और दो हज़ार रुपये दे दिया और सीधा क्या कर दिया, ये सीधा जो है कंपनी के बैंक अकाउंट में, अ, डिपॉजिट कर दिया, पैसा पेड कर दिया, डेटर पेड कर दिया, मतलब दो हज़ार रुपये कंपनी के बैंक अकाउंट में पैसा डिपॉजिट कर दिया। तो पासबुक में तो दो हज़ार से प्लस हो जाएगा, लेकिन क्या कैशबुक में भी वो बैलेंस आएगा? नहीं, तो यहाँ पर ये माइनस रह गया। डायरेक्ट डिपॉजिट कर दिया, देखिए समझाते हैं किस तरीके से, प्लस हो गया तो डायरेक्ट डिपॉजिट यहाँ पे दो हज़ार रुपये बैंक अकाउंट में आ गया, लेकिन इसका इन्फॉर्मेशन हमें नहीं था, तो यहाँ पर बताइए कितना रह गया, यहाँ पर आपका कुछ भी नहीं आएगा। क्लियर है, क्योंकि डायरेक्ट वो डिपॉजिट किया था तो पासबुक में क्रेडिट कर दिया गया, लेकिन यहाँ पर हमको डेबिट करना था लेकिन हम नहीं किए, तो पासबुक में प्लस है, हम दो हज़ार रुपये को प्लस साइड में लिख देंगे क्योंकि टारगेट बुक हमारा पासबुक है। रीज़न लिख देंगे यहाँ पे, direct deposit by a customer, customer in, in the bank. Debtor मतलब हम उसको उधार में सामान बेचे थे, वही मेरा कस्टमर भी है, और वो हम मेरे बैंक अकाउंट में यानी कंपनी के बैंक अकाउंट में क्या किया, डायरेक्ट पैसा डिपॉजिट कर दिया। तो पासबुक में तो प्लस हो जाएगा, लेकिन यहाँ पर प्लस नहीं होगा, तो एक तरीके से यहाँ पे माइनस में आ जाएगा। वहाँ प्लस है तो हम इसको प्लस साइड में लिख दिए। इसके बाद सी नंबर, क्या रीज़न है डिफरेंस का? Cheque totalling rupees twelve thousand nine hundred eighty were issued by the company. Cheque issue किया गया है कंपनी के द्वारा, चेक दिया गया है किसी को, पेमेंट किया गया है, and duly recorded in the cash book, और इसको कैश बुक में रिकॉर्ड भी किया गया है बिफोर थर्टी फर्स्ट मार्च 2017। तो 31 मार्च 2017 के पहले इसको रिकॉर्ड भी कर लिया गया है। But had not been presented at the bank for payment until after that date, लेकिन इसको बैंक में प्रेजेंट नहीं किया गया। तो कंपनी जो है एक चेक इशू की, तो यहाँ से माइनस कर देगी। कंपनी इशू की चेक, चेक जैसे ही इशू करेगी, कंपनी क्या मेंटेन कर रही है, कैश बुक मेंटेन कर रही है, तो जैसे ही वो चेक काट के देगी बारह हज़ार नौ सौ अस्सी रुपये का, तो यहाँ से माइनस हो जाएगा। लेकिन इसको बैंक में प्रेजेंट करेगा, प्रेजेंट किया जाएगा, तब यहाँ से भी माइनस हो जाएगा, तब तो कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन इसको प्रेजेंट नहीं किया गया तो यहाँ से तो माइनस कर दिए, लेकिन यहाँ पर एक तरीके से आपका प्लस रह गया। तो प्लस है तो प्लस साइड करेंगे। यहाँ पर आपको समझाते हैं, चेक इशू किए गए हैं, चेक इशू किया कंपनी ने, तो बारह हज़ार नौ सौ अस्सी रुपये का पेमेंट किया गया है, चेक इशू किया गया है, तो माइनस साइड में 12,980। यहाँ पर बैंक में भी 12,980 से डेबिट रहता तब तो कोई डिफरेंस नहीं था, लेकिन क्या हुआ यहाँ पर वो चेक को प्रेजेंट ही नहीं किया गया। जब प्रेजेंट करेगा तभी तो बैंक वाला आपके अकाउंट को डेबिट करेगा 12,980 से। प्रेजेंट नहीं किया गया, यहाँ से तो माइनस हो गया, लेकिन यहाँ पर कुछ भी नहीं हुआ, इसका मतलब यहाँ पे प्लस रह गया। प्लस हो गया तो हम प्लस साइड में लिखेंगे यहाँ पर 12,980 रुपया। क्लियर है एकदम? रीज़न लिख देंगे, cheques issued but not presented for payment. सामने सामने लिखते हैं 12,980 रुपये। इसके बाद क्या कहता है, D number, a bill for rupees 6,900 discounted with the bank is entered in the cash book without recording the discount charges of rupees 800। तो आपके पास एक बिल्स ऑफ एक्सचेंज था, बिल्स रिसीवेबल था, और मैच्योरिटी डेट से पहले आप इसको क्या कर सकते हो, बैंक से भंजवा सकते हो। क्या होता है बिल्स रिसीवेबल या बिल्स ऑफ एक्सचेंज, हम आपको आगे पढ़ाएंगे। देखिए, डेटर पैसा लेकर के भाग ना जाए। आप डेटर को सामान क्या करते हो, बेचते हो, और डेटर को सामान बेचते हो, उधार में आपने सामान बेचा। अब उधार में आप सामान बेचे तो वो डेटर कहीं पैसा लेकर के भाग ना जाए, इसीलिए आप बहुत सिस्टमेटिक हो जाते हो और आप जो है एक बिल बना लेते हो, और बिल के ऊपर डेटर भी साइन करता है और जो सेलर है उसका भी साइन होता है, दोनों अपना अपना साइन करता है। और ये जो बिल है इसका लीगल एक्सेप्टेंस होता है, मतलब अगर डेटर पैसा कल को देने से मना भी करे तो आप जो है इस बिल के थ्रू उस पर कोर्ट केस भी कर सकते हैं और उससे पैसा वसूल सकते हैं। तो जब डेटर आपको इस बिल का पैसा देगा, इसे हम बोलते हैं बिल्स रिसीवेबल, और ये जो बिल्स रिसीवेबल है इसको आप चाहो तो बैंक में जाकर के डिस्काउंट भी करवा सकते हो। मान लो इस पर डेट होगा कि 3 महीने के बाद, आफ्टर 3 मंथ ये बिल का मैच्योरिटी डेट आएगा, या जब इसको बिल को आप भंजा करके कैश में कन्वर्ट करवा सकते हैं, डेटर आपको 3 महीने के बाद पैसे देगा। लेकिन ज़रूरी नहीं है कि आप 3 महीने तक वेट करो, आप एक महीने में अगर आपको पैसे की ज़रूरत है तो बैंक में जाकर उसको भंजवा भी सकते हो। इसके बदले बैंक जो है वो कुछ चार्जेस आपका अकाउंट से काट लेगा और समय से पहले पैसा दे देगा। जब मैच्योरिटी डेट आएगा तब बैंक वाला उस कस्टमर से पैसा वसूल लेगा। तो फ़ायदा क्या है बैंक को? बैंक को ये फ़ायदा है कि आपसे जो लिया, आपने पहले भंजवा लिया तो आपसे जो कुछ चार्जेस था वो काट लेगा अकाउंट से और बाद में उससे पूरा पैसा वसूल लेगा। तो आपके अकाउंट से जो पैसा डिडक्ट किया, काट लिया, इस बिल को डिस्काउंट करने के लिए, वही बैंक का फ़ायदा है। क्लियर है बात? तो यहाँ पर ये जो बिल है, इस बिल को हम क्या कर लिए, डिस्काउंट करवा लिए बैंक से। कितने का बिल था यहाँ पर? अब bill for rupees six thousand nine hundred का बिल था जो कि हम बैंक से डिस्काउंट करवाएं, entered into the bank without recording the discount charges. तो बिल को हमने डिस्काउंट करवाया, लेकिन बैंक वाले ने क्या किया, डिस्काउंट चार्जेस काट लिया। मतलब उसने बिल का पैसा दिया और बदले में आठ सौ रुपये आपके अकाउंट से डिडक्ट कर लिया, काट लिया। अब इसका इन्फॉर्मेशन आपको नहीं था तो बैंक वाला यानी पासबुक में तो माइनस हो गया और यहाँ पे प्लस रह गया। यहाँ पर माइनस है तो हम माइनस कर देंगे। बैंक वाला क्या किया, आठ सौ रुपये से यहाँ पे काट लिया और आप जो है इसको कैश बुक में इंटर नहीं किए। कैश बुक में इंटर कर देते हैं तब तो ठीक था, लेकिन इसको कैश बुक में इंटर नहीं किया गया। तो यहाँ पर माइनस साइड में है तो आप माइनस साइड में लिख दोगे एट हंड्रेड रुपीज़। इसका रीज़न आप लिख देना, आ, कितना नंबर हो गया आपका, डी नंबर है ना, डी नंबर। इसका रीज़न हो जाएगा आपका बिल डिस्काउंटिंग चार्जेस है ना, not recorded in the cash book. ये हो गया reason, discounting charges not recorded in the cash book. Discounting charges जो है वो बैंक वाले ने काटा, बट आपको, आपने उसको कैश बुक में रिकॉर्ड नहीं किया, इसलिए इसको हम माइनस साइड में लिख दिए हैं। ई नंबर क्या कहता है आप देखते हैं। Rupees three thousand five hundred twenty rupees is entered in the cash book as paid into bank for March thirty first two thousand seventeen but not credited by the bank until the following date. तो एक चेक था जो था आपका तीन हज़ार, अ, पाँच सौ बीस रुपये का, और आपने इसको क्या किया, अ, डिपॉजिट किया, मतलब पेड किया बैंक में, कितने तारीख को, इकतीस मार्च दो हज़ार सत्रह को, बट बैंक वाले ने इसको अभी तक क्रेडिट नहीं किया है। तो पेड किया आपने, आपने यहाँ पे क्या कर दिया होगा, प्लस आपका जो बुक, बुक मेंटेन कर रहे हो, आपने जैसे ही चेक पेड किया तो यहाँ पर आपने प्लस कर दिया होगा, लेकिन यहाँ पर इकतीस तारीख तक दो हज़ार सत्रह तक यहाँ पर इसने प्लस नहीं किया, तो एक तरीके से यहाँ पर माइनस रह गया, उतने से बैलेंस कम रह गया। माइनस है तो माइनस साइड में लिखेंगे। कितना है आपका, three thousand five hundred twenty rupees.
Three thousand five hundred twenty rupees आपने चेक पेड किया था, पेड किया तीन हज़ार पाँच सौ बीस रुपये, यहाँ पर आपने डेबिट कर दिया, लेकिन बैंक वाले ने इकतीस तारीख तक इसको क्रेडिट नहीं किया। अगर क्रेडिट कर देता तब तो बीआरएस में लाने की ज़रूरत नहीं थी, लेकिन इकतीस तारीख तक, इस डेट तक यहाँ पर ये क्रेडिट नहीं किया। तो कहने का मतलब क्या हो गया <clears throat> कि यहाँ पर तो आपने प्लस किया, लेकिन यहाँ पर कुछ भी नहीं हुआ, मतलब एक तरीके से माइनस में रह गया। तो हम इसको कहाँ से किस साइड में लिखेंगे, माइनस साइड में लिखेंगे three thousand five hundred twenty rupees. Reason लिख दीजिएगा, cheque paid into bank but, uh, not recorded in cash book. Cheque paid into bank but, ऐसे भी लिख सकते हैं, but not credited by bank. Bank up to thirty first March two thousand seventeen. तो चेक जो है बैंक में कलेक्शन के लिए मैंने पेड किया, मैंने यहाँ पर तो प्लस कर दिया, लेकिन बट not credited, bank वाले को इसको क्रेडिट करना चाहिए था तो उसने क्रेडिट नहीं किया। कब, कब तक नहीं किया, तो अप टू थर्टी फर्स्ट मार्च 2017, इस डेट तक जो है बैंक वाले ने क्रेडिट नहीं किया, इसीलिए यहाँ पर जो बैलेंस है आपका बैंक बैलेंस क्रेडिट नहीं हुआ, बैंक उतने बैलेंस उतने से आपका नहीं बढ़ा। तो यहाँ पर प्लस हो गया और वहाँ पर माइनस रह गया, मतलब उतने से बैलेंस आपका कम रहा। तो ये रीज़न हो गया आपका। ई के बाद एफ नंबर, क्या रीज़न है दोनों के बीच का डिफरेंस का आप देखते हैं। No entry has been made in the cash book to record the dishonour on fifteenth March fifteen two thousand seventeen of a cheque for rupees six hundred fifty received from Bhanu. तो भानु से आपने एक चेक रिसीव किया था और चेक रिसीव किया आपने, ये डिसऑनर्ड हो गया। तो क्या हो गया आपका, देखिए आपने एक चेक रिसीव किया था और बैंक में आपने क्या किया इसको, है ना, नो एंट्री कैश बुक में आपने नहीं किया लेकिन डिसऑनर्ड हो गया। तो चेक रिसीव किया था, तो यहाँ पर क्या होना चाहिए, प्लस होना चाहिए था, आपके अकाउंट में पैसा आना चाहिए था। कितने का चेक था, छः सौ पचास रुपये का जो भानु दिया था, तो आपके अकाउंट में पैसा आ जाना चाहिए था, प्लस हो जाना चाहिए था, लेकिन ये चेक हो गया डिसऑनर्ड, मतलब भानु के अकाउंट में उतना पैसा ही नहीं था, छः सौ पचास रुपये होगा ही नहीं, तो ये चेक हो गया डिसऑनर्ड। तो प्लस होने के बजाय क्या रह गया यहाँ पर, माइनस हो गया। माइनस का मतलब उतने से आपका अकाउंट प्लस नहीं हुआ, उतने से पासबुक में क्रेडिट नहीं हुआ, तो इसका मतलब यहाँ माइनस रह गया, लेकिन यहाँ पर आपने कैशबुक में माइनस जो है इंटर नहीं किया, तो एक तरीके से यहाँ पे प्लस रह गया। माइनस है तो माइनस साइड में लिखेंगे छः सौ पचास रुपये लिख देते हैं सिक्स हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़। क्या हुआ बात समझिएगा, यहाँ पर भानु जो है वो आपको चेक दिया और ये चेक का पैसा आपके अकाउंट में आना था। चेक का पैसा आपके अकाउंट में आता तो छः सौ पचास रुपये यहाँ पे क्रेडिट हो जाता, क्लियर है बात, और यहाँ पर भी छः सौ पचास रुपये डेबिट कर देते हैं। लेकिन आपने ये काम किया, बैंक वाले ने वहाँ पे क्या हुआ कि उसके अकाउंट में इतना पैसा ही नहीं था, इसीलिए वो चेक हो गया डिसऑनर्ड। और यहाँ पर क्या हो गया, यहाँ पर छः सौ पचास रुपये जो आपका क्रेडिट होना चाहिए था वो छः सौ पचास रुपये आपका एक तरह से अकाउंट में नहीं आया, ये चेक डिसऑनर्ड हो गया। क्लियर है। तो यहाँ पर चूंकि आपका आना चाहिए था प्लस में, लेकिन प्लस नहीं हुआ, तो एक तरीके से यहाँ माइनस में रह गया चेक डिसऑनर्ड होने की वजह से। तो यहाँ पर हम माइनस साइड में लिख देंगे छः सौ पचास रुपया। यहाँ पे लिख दीजिए cheque dishonoured by the bank but not recorded in cash book. Cash book में आपने इसको अपडेट नहीं किया, आपने इसको रिकॉर्ड नहीं किया, ठीक है। यहाँ भी माइनस हो जा, यहाँ पे डिसऑनर्ड हो गया, तो यहाँ से भी पैसा आपका जो है क्रेडिट नहीं हुआ, तो यहाँ पर भी आपको इसको डेबिट नहीं करना था। क्लियर है। तो वहाँ माइनस है तो हमने माइनस कर दिया। रीज़न था cheque dishonoured but not, cheque dishonoured by the bank, bank वाले ने इसको चेक को डिसऑनर्ड कर दिया but not recorded in the cash book. अभी तक आपने उसको कैश बुक में अपडेट नहीं किया है, रिकॉर्ड नहीं किया है, इसलिए दोनों में डिफरेंस आ गया। अब टोटल हो गया आपका, जितना डिफरेंस का रीज़न था वो सारा हो गया। अब हम लोग करते हैं प्लस साइड में कितना आ रहा है और माइनस साइड में कितना आ रहा है। तो प्लस साइड में अगर आप टोटल करोगे चालीस हज़ार नौ सौ साठ रुपये, दो हज़ार, बारह हज़ार नौ सौ अस्सी, तो जब आप इसको टोटल करो तो पचपन हज़ार नौ सौ चालीस रुपये आएगा आपका। यहाँ पे लिखोगे पचपन हज़ार नौ सौ चालीस रुपया प्लस साइड में। अब क्रेडिट साइड में आप इसको टोटल करो माइनस आइटम को, तो ये आपका टोटल आ जाएगा पाँच हज़ार सत्तर रुपया। कितना आ जाएगा? पाँच हज़ार सत्तर रुपया। तो पचपन हज़ार नौ सौ चालीस में पाँच हज़ार सत्तर रुपया अगर आप माइनस करोगे तो आएगा आपका जो बैलेंस है पचास हज़ार आठ सौ सत्तर रुपया। पचास हज़ार आठ सौ सत्तर रुपया। इतना में इतना माइनस करोगे तो बैलेंस कितना बचेगा? इतना। तो इसका मतलब बैलेंस जो है ये किस साइड में आ रहा है? आया है आपका प्लस साइड बड़ा है, इसलिए बैलेंस करके आया आपका पचास हज़ार आठ सौ सत्तर रुपया।
कैश बुक से शुरुआत किए थे और हम पहुंचे कहाँ पर, पासबुक पे, क्योंकि हम कैश बुक का कंपेयर किससे कर रहे हैं, पास पासबुक से कर रहे हैं। तो यहाँ पर कैश बुक और यहाँ पे आप लिख दो पासबुक। अब प्लस में आ रहा है, प्लस साइड बड़ा है, प्लस में आ रहा है, तो देखिए प्लस किधर है, पासबुक के प्लस जो है वो क्रेडिट साइड में आ रहा है, तो आप लिखोगे credit balance as per passbook. Cash book से पासबुक पे आ गए और यहाँ पे हम लिखेंगे credit balance as per passbook. तो यहाँ लिखो आप credit balance as per passbook, कितना आ गया, पचास हज़ार नौ सौ, आठ सौ सत्तर रुपया। टोटल आप कर दो पचपन हज़ार नौ सौ चालीस रुपया। क्लियर है? अब देखिए पासबुक का बैलेंस कितना था, कैशबुक का बैलेंस कितना था, चालीस हज़ार नौ सौ साठ रुपया, ये था डेबिट बैलेंस। और पासबुक का जो आपका क्रेडिट बैलेंस है वो कितना है, पचास हज़ार आठ सौ सत्तर रुपया। तो दोनों के बीच में डिफरेंस है और ये सारा जो आपका है A B C D E F, ये सारा डिफरेंट का रीज़न है। तो इससे जो बिजनेसमैन है उसका दिमाग काफ़ी स्ट्रेसफुल जो था पहले, अब नहीं रहेगा, उसका दिमाग काफ़ी हल्का हो जाएगा, क्योंकि दोनों के बीच में जो डिफरेंस है इसका रीज़न जो है वो बिजनेसमैन को या बिजनेस को पता है। तो बिल्कुल स्ट्रेस फ्री रहेगा, बिल्कुल उसको कोई भी तनाव नहीं होगा, क्योंकि उसको रीज़न पता है। अगर आप BANK RECONCILLIATION STATEMENT नहीं बना-, बनाते हैं या मेंटेन नहीं करता बिजनेस, तो ये रीज़न आपको पता नहीं चलता। तब जा कर के आप सोचते रहते हैं कि मेरे, अ, कैश बुक में इतना बैलेंस है, पासबुक में, अब बोलिएगा सर बढ़ा हुआ बैलेंस है, ठीक है अभी बढ़ा हुआ है, घट भी सकता है। तो दोनों के बीच में डिफरेंस का आपको जब तक रीज़न नहीं पता होगा तब तक आप कंफ्यूज रहोगे, बहुत ज़्यादा स्ट्रेसफुल रहोगे कि किस तरीके से मेरा जो ये कैश बुक है और पा-, पासबुक है दोनों मैच नहीं कर रहा है, जबकि हम कैश बुक मेंटेन किए हुए हैं। तो इस स्ट्रेस से बचने के लिए बिजनेसमैन जो है या बिजनेस BANK RECONCILLIATION STATEMENT बनाता है, ताकि जो दोनों के बीच में डिफरेंस है उसका रीज़न उसको पता हो। ठीक है, तो आज मैंने आपको एक क्वेश्चन सॉल्व करके दिखाया BANK RECONCILLIATION STATEMENT का। कुछ और क्वेश्चन को हम सॉल्व करेंगे और इसके बाद हम इस यूनिट को या इस हाँ यूनिट नंबर थर्ड जो है आपका लास्ट चैप्टर जो है BANK RECONCILLIATION STATEMENT ही है, तो इसे फिनिश करने के बाद ये यूनिट भी आपका कंप्लीट हो जाएगा और नेक्स्ट यूनिट हम आपको पढ़ाएंगे trial balance and rectification of error. आज के लिए इतना ही, थैंक यू।